नमस्कार, मैं chief editor Athar Hussain anti corruption से आपका anti corruption India news में स्वागत है। और आज मैं पुलिस कमिश्नर ऑफिस में हूँ और मैं यहाँ पर पीड़ित से रूबरू करा रहा हूँ। आज जो हमारे बीच पीड़िता है उनका क्या प्रकरण है मैं उनसे ही जान लेता हूँ। आपका क्या नाम है?
फिज़ा।
फिजा। आज यहाँ पर आप कमिश्नर ऑफिस आप आई हैं, आपका क्या प्रकरण है, क्या मामला है?
सर मेरा एक जो ससुराल का तो मसला चल रहा है। मेरे जो हस्बैंड है मोहम्मद जैद, उन्होंने लव मैरिज शादी करी और शादी करने के थोड़े दिन 6/3/21 को शादी करी थी इन्होंने। शादी के थोड़े दिन के बाद ही हमको अपने घर पे रख के इन्होंने रखा गुप्त तरीके से कि किसी को पता ना चले मेरे घर के अलावा, यानी कि उनके जो घर वाले हैं। तो उन्होंने उनके घर वालों ने मेरी और मेरी शादी से, हम दोनों की शादी से उनके घर वाले खुश नहीं थे। तो वो लोग हमें है ना प्रताड़ित करने लगे, बहुत ज़्यादा डिमांड करने लगे। 5 लाख की डिमांड कर रहे हैं, जहेज़ की डिमांड कर रहे हैं, गाड़ी वगैरह की डिमांड करते हैं। और मेरे साथ उन लोगों ने कई बार छेड़छाड़ भी करी।
ये बताइए कि आपका कहना है कि उनके नॉलेज में नहीं था माँ बाप के, और लड़के ने जैद ने आपसे शादी कर ली और लव मैरिज, और उसके बाद आपको गुप्त तरीके से रखा, तो ये खबर उसके उनके माँ बाप को कैसे हुई?
सर जब मैं उनके घर पे, जब मेरे हस्बैंड ने जब शादी करी थी उसके बाद हमको जो ले करके जब अपने घर खुद हमको स्वयं लेकर गए थे वो, तो उन लोगों के घर वालों ने पूछा ये कौन है, तो उन्होंने बोला कि मैंने शादी कर ली है। तो इन लोगों ने बदनामी नहीं, मुझे एक्सेप्ट ही तो नहीं कर रहे हैं, मुझे और उल्टा लांछन लगाए हैं।
क्या उन्होंने एक्सेप्ट किया आपको?
मेरी पूर्व जो शादी एक हो चुकी है जो कि मेरे हस्बैंड को पता था और उनको पूरी जानकारी थी और तलाक भी उसमें हो चुकी थी। मैंने अपने हस्बैंड को सब बता दिया था। उसके बाद भी ये पूर्व शादी जानने के बाद भी उन लोगों के घर वालों का अब ये कहना है, उन लोगों ने जो लांछन मेरे पे लगाए हैं वो बहुत बुरे तरीके से लगाए हैं और मुझे और मेरे घर वालों को उल्टा उन लोगों ने FIR दर्ज करवा के मतलब
मतलब आपको परेशान करने के लिए उनके माँ बाप ने आप पर झूठा आरोप लगाकर और पुलिस में कोई प्रार्थना पत्र दिया।
जी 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 आरोप लगा दिया। जी, पुलिस में प्रार्थना पत्र सबसे पहले जब इन लोगों ने मुझे मारा था, मैं इनके घर पे रहने के लिए फिर से जब गई थी 8/10/23 में, तो इन लोगों ने मुझे मार पीट करके निकाल दिया। वहाँ से मैंने एक एप्लीकेशन दी रेल बाज़ार थाने में। वहाँ से क्या हुआ, कोई कुछ भी नहीं हुआ, पुलिस ने मेरी कोई कार्रवाई नहीं करी, ना ही कुछ पुलिस ने सुना। उसके बाद में फिर मैंने 12/10/23 को जॉइंट कमिश्नर सर के यहाँ मैंने एप्लीकेशन दी थी। तो वो एप्लीकेशन मेरी 12/10/23 वाली, वो हमारी एप्लीकेशन मीडिया मीडिएशन पहुंचा दी गई। वहाँ पे इन मेरे हस्बैंड ने क्या करा, मेरे ससुराल वालों ने मतलब बाहर खड़े रहे मेरे ससुराल वाले, मुझे समझा बुझा के उन लोगों ने उस समझौता करवा लिया, जिसमें मैं और मेरे हस्बैंड थे। इन लोगों ने समझौता करवाया, दबाव बनाया कि अगर तुम किसी भी तरीके से अगर समझौता नहीं करोगी मीडिएशन में तो हम तुम्हारे और तुम्हारे घर वालों के ऊपर FIR दर्ज करवा देंगे फर्जी तरीके से, और तुम्हारा जो पूर्व बैकग्राउंड है उसको
मतलब आपके पति और उनके घर वालों ने आप पर दबाव बनाया मेडिएशन में कि समझौता कर लो और अब घर चलो, और आप उनके घर गई।
दबाव। जी जी
फिर
नहीं, मुझे मेरे जब मुझे वहाँ से कंप्रोमाइज़ करवा के ले गए बाहर, जैसे ही मैं पहुँची वहाँ से इन लोगों ने क्या बोला कि घर जाओ, मैं तुम्हें अलग रखूँगा, इसको अपने लड़के को मैं अपने साथ में नहीं रखूँगा और इसको अलग कर दूँगा। तो जब से मेरे हस्बैंड हमसे ये कहते रहे कि मैं ले जाऊँगा, ले जाऊँगा, ले जाऊँगा, बस जब से उन्होंने उसके बाद में इन लोगों ने क्या प्लानिंग करके पूरी प्लानिंग से 1.5 महीने के बाद में मीडिएशन से समझौता करने के बाद 1.5 महीने के बाद पूरी प्लानिंग से इन्होंने, इनके घर वालों ने मेरे और मेरे माँ बाप भाइयों सबके खिलाफ पूरी बहुत बुरी तरीके से FIR दर्ज करवाई है। उसमें पुलिस उसमें बल्कि मेरे घर पे एक बार दबिश भी डाल चुकी है उस चीज़ में। लेकिन मेरी जो पहले की एप्लीकेशन 8/10/23 वाली है उस पर कार्रवाई ना हो करके 9/1/24 को इन लोगों ने उल्टा फर्जी FIR दर्ज करवा दी।
आपका कहना है कि उन लोगों ने आपके आप पर और आपके परिवार पर एक झूठा आरोप लगाकर FIR कराई और कराने के बाद पुलिस ने उस पर एक्शन लिया और आपकी कार्रवाई पर पुलिस ने कोई एक्शन नहीं लिया और कोई कार्रवाई नहीं हुई, ना ही आपको न्याय मिला और ना ही आप कोई पुलिस संज्ञान ले रही है और ना उन पर कोई एक्शन ले रही है।
जी जी, कोई एक्शन नहीं, कोई एक्शन नहीं। जी,
तो ऐसा प्रतीत होता है कि आपके साथ नाइंसाफ़ी हो रही है और उनको उनकी कोई साठगांठ पुलिस से है, जिस कारण पुलिस उनका सहयोग कर रही है।
कुछ नहीं जी, उसमें 60
मुझे ऐसा प्रतीत हो रहा है, क्या ऐसी बात है?
जी सर, उसमें कई नेता लोगों के उसमें हाथ है, जो कि रेल बाजार में जो वहाँ के कुछ लड़के हैं, जो एक शादाब हैं, शादाब आलम और एक निहाल हैं, 2 4 5 लोग और हैं जो कि हसन रूमी का समर्थन करते हैं, बताते हैं कि हम तुम्हारा ये करवा देंगे, वो पूरी तुम कुछ नहीं कर पाओगी, हमारा रेल बाजार थाने के अंदर पूरा सेटलमेंट रहता है, तुम यहाँ से कुछ नहीं, जैसी मैं चाहूँगा उस तरीके से तुम्हारे और तुम्हारे घर वालों के खिलाफ रिपोर्ट्स लगवाऊंगा।
आज मैं देख रहा हूँ आप यहाँ कमिश्नर ऑफिस में आई हैं और यहाँ सारे अधिकारी मौजूद हैं। आज आपसे वार्ता हुई है, उस वार्ता में आपसे क्या आश्वासन दिया यहाँ के अधिकारियों ने, उससे अवगत कराएं।
जी, आज मुझे यहाँ बुलाया गया था जॉइंट कमिश्नर के यहाँ, तो यहाँ पर मेरे आयो जो हैं विवेचक जो विवेचना कर रहे हैं उनको और मुझे बुलाया गया था। मैं यहाँ पर आई हूँ, यहाँ पर मैडम से बात हुई, अमिता सिंह मैडम हैं, उन्होंने मुझे आश्वासन दिया है कि आप परेशान ना होइए, मैं आपको न्याय दिलाऊंगी और मैं आपके साथ में खड़ी हूँ और आपकी FIR भी दर्ज कराऊंगी। तो वहाँ पे उन्होंने ये बोला एक बार इनके ससुराल वालों को बुला लेते हैं, सैटरडे एक लास्ट चांस उनको दे रहे हैं, अगर वो आ जाते हैं समझौता करके आपको ले जाते हैं तो अच्छी बात है, नहीं तो वहीं से इनके ऊपर FIR दर्ज हो जाएगी। ये मैम ने आज बोला, इस चीज़ का आश्वासन दिया है मुझे।
आज जिस तरह ये अवगत करा रहे हैं, इनको आश्वासन मिला है कि एक वार्निंग उनको देकर एक मौका दिया जाएगा उनको, लड़के लड़के पक्ष को, उनसे बैठ कर बातचीत होगी। अगर अगर वो सहमत हैं इनको रखने के लिए और इनके शर्तों पे, तो वो ठीक है, वरना उनके खिलाफ FIR होकर उनको गिरफ्तार किया जाएगा और उनको जेल भेजा जाएगा। और कुछ बताना चाहेंगे हमारे चैनल के माध्यम से? मैं आपकी बात को यहाँ के आला अधिकारियों को, यहाँ तक कि मुख्यमंत्री को अवगत कराऊंगा। जबकि मुख्यमंत्री का कहना है महिलाओं को न्याय मिल रहा है, लेकिन जिस तरह आपने बताया न्याय तो नहीं मिल रहा है, बल्कि आपका शोषण हो रहा है पुलिस द्वारा। क्या सच्चाई है?
मैं माननीय मुख्यमंत्री जी तक अपनी ये बात पहुंचाना चाहती हूँ कि मैं बहुत पीड़ित लड़की हूँ और मेरा जो है इससे पहले जो पूर्व मेरे साथ में जो भी हादसे हुए थे, अगर यदि कोई महिला के साथ में एक बार या दो बार या तीन बार अगर कोई रेप होता है या किसी तरीके का कोई शोषण होता है किसी भी महिला के साथ में, तो क्या वो अपने लिए कुछ कार्रवाई नहीं करेगी? अपने आप को बचाने के लिए क्या शिकायत नहीं थाने में करेगी? मैं माननीय मुख्यमंत्री और सारे जो भी मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री हैं और जो भी प्रधानमंत्री जी, मैं उनसे बस यही रिक्वेस्ट करती हूँ, क्या महिलाओं के लिए उन सब चीज़ों का कोई एविडेंस नहीं है? अगर महिला के साथ दो बार तीन बार कुछ हो जाता है, कोई हादसे होते हैं, तो वो महिला क्या पेशेवर हो जाती है? मुझे इस चीज़ का जवाब चाहिए। मैं माननीय
तो ये आप जो आरोप बता रही हैं, ये आरोप आप पर किसने लगाया, किसने आपको पेशेवर कहा?
ये जो मेरे ससुराल वाले हैं, मेरे हस्बैंड और मेरे जो ससुर हैं मेहताब आलम और मेरी सास ज़ेबा आफरीन बिनिश, उनकी बहन मेरे हस्बैंड की, मेरे देवर नदीम, सॉरी क्या बोलते हैं इनका नहीं, इमाद और ओसामा, और उनके जो लोग हैं, जो मतलब उनके सपा के जो नेता लोग हैं, उन लोगों ने तो बहुत बुरे लांछन और आरोप इस तरीके से लगाए हैं कि मुझे और मेरी फैमिली वालों को कहीं के काबिल नहीं छोड़ा, पूरी तरीके से छीछा लेदर कर दी उन लोगों ने। और नहीं सर, मेरे बच्चे नहीं हैं।
आपके कोई बच्चे भी हैं? आप ये बताइए कि आपके पति क्या करते हैं, उसकी जानकारी दें।
सर इनकी है ना नवीन मार्केट में दुकान है कपड़े की, रॉयल फैब्रिक्स के नाम से, शॉप नंबर 169 है। और ये इनका कपड़े का बहुत अच्छा मतलब कारोबार है। तो ये इनकी पूरी फैमिली, जो उनके दो भाई लोग हैं, उनके बाप हैं, ये सब अपनी दुकान पे ही बैठते हैं नवीन मार्केट में, इनकी अपनी खुद की दुकान है। और ये लोग मतलब अपनी इज्जत को बचाने के लिए मेरे ऊपर सारे लांछन लगाए हैं कि इस तरीके की ये लड़की है, ये पेशेवर लड़की है, इसका काम ही यही है। जबकि किसी के भी पूर्व कोई चीज़, किसी महिला के साथ अगर कोई अत्याचार होता है तो महिला उस चीज़ के लिए अपने लिए आवाज़ उठाएगी। अगर महिला आवाज़ नहीं उठाएगी तो हमेशा उन लोगों उसके साथ में शोषण होता रहेगा। उस शोषण को अगर उसका कैरेक्टर पे ले करके उस चीज़ को आप लोग चले कि वो कैरेक्टर लेस है, वो वैश्यावृत्ति या पेशेबाजी करती, तो क्या लड़की की कहीं सुनवाई नहीं हो सकती अगर इस तरीके की कोई घटना होती है?
ये जिस तरह अवगत करा रही हैं, इन पे जो आरोप लगाए गए हैं सब निराधार हैं। और ये आज कमिश्नर ऑफिस में आई हैं, अपनी फरियाद को उन्होंने कमिश्नर को बताया है, वो उसको संज्ञान ले रहे हैं, उनको जल्द ही इंसाफ मिलेगा। और जो इनके पति हैं, उनका परिवार है, अगर वो ज़्यादती करते हैं तो उनके खिलाफ FIR होगी और वो जेल जाएंगे। अब अगली अपडेट में किसी नए प्रकार से अवगत कराएंगे। जब तक कि राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय खबरों से बने रहिए anti corruption India news के साथ। मैं chief editor Athar Hussain, anti corruption से, साथ में कैमरामैन शाहिद अंसारी, नमस्कार, जय हिंद।